ये पूरा का पूरा गांव यार बताते हैं कि haunted है। भाई जैसे मैंने बोला लोकेशन चेंज करनी चाहिए, एकदम से फिर से motion sensor ऑन हो गया। उधर की तरफ से कुछ आवाज़ आई ना अभी। What's up ladies and gentleman, स्वागत है आप सभी का फिर से एक न्यू वीडियो में। अभी यार मैं हूँ और मेरे साथ में मेरा कैमरामैन है। जिस जगह हम अभी आए हुए हैं ये राजस्थान स्टेट के अंदर पड़ती है, गांव का नाम है माकलकुंडा। और अगर आपको पीछे की तरफ दिख रहे हैं तो कुछ घर आपको दिखाई दे रहे होंगे जो पूरे के पूरे खंडर हो रखे हैं, टूटे फूटे हैं। कुछ घर और थे यहाँ पे जो अब बिल्कुल ही ढह चुके हैं, उनका तो कुछ अता पता ही नहीं है अभी। लेकिन चार पांच घर है जो अभी भी थोड़ी बहुत ठीक ठाक कंडीशन में है। ये पूरा का पूरा गांव यार बताते हैं कि haunted है, ये श्रापित है, ऐसी ऐसी बातें हैं इस गांव के बारे में, जिसके पीछे काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। बताते हैं आज से कुछ तीस चालीस साल पहले ना ये बहुत ही प्रॉपर, बहुत ही अच्छा सेटल्ड घर गांव हुआ करता था और यहाँ पे काफ़ी फैमिलीज़ रहती थी और भी घर थे। लेकिन यहाँ पे एक बार एक घटना हो गई थी, एक दूसरे किसी स्टेट के ना साधु संत वगैरह थे, वो इस गांव से होके निकल रहे थे, कहीं आगे की तरफ जा रहे थे, तो उनको यहाँ पे प्यास लगी। तो उन्होंने कहा कि यार इनसे पानी ले लेता हूँ किसी घर में से। तो इनमें से ही किसी से उन्होंने पानी मांगा था, तो उन्होंने मना कर दिया था कि यार हम नहीं दे रहे। उनको पता नहीं क्यों उन्होंने मना किया था, लेकिन उन्होंने पानी देने से इनकार कर दिया था। उसके बाद में ना इधर की तरफ बताते कि यहाँ की तरफ ना एक कुआं है, काफ़ी पुराना कुआं है, अगर आपको दिख रहा होगा तो वो सामने है। उधर देखो काफ़ी झाड़ियाँ वगैरह भी हो रखी है, क्योंकि ये पूरा का पूरा गाँव ना अब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंडर आ चुका है, तो चारों तरफ जंगल ही जंगल है। तो उन्होंने जो साधु संत थे वो, उन्होंने किया ये था कि भाई इस कुएं में से पानी निकालने की कोशिश करी ताकि वो पानी पी के अपनी प्यास बुझा सके। लेकिन जब वो पानी निकाल रहे थे तो उनका इस तरीके से पानी निकालना ना लोगों को पसंद नहीं आया। इस गांव के लोगों ने पता नहीं उनको क्या ऐसी चिढ़ हुई, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अपशब्द कहने शुरू कर दिए उस साधु को। और जब उनकी बहस होने लगी तो फिर मारपीट भी कर दी थी साधु के साथ में। तो जो बताते हैं स्टोरी वो ये है कि भाई ऐसी वारदात होने के बाद में ना उनके दिल को काफ़ी ठेस पहुंची थी जो वो संत थे, तो उन्होंने यहीं पे अपने प्राण त्याग दिए थे। और मरते मरते उन्होंने बोला था कि भाई मेरे साथ में जो हुआ है ना ये मैं भूलूंगा नहीं। और हुआ भी ऐसा। बताते कि जब से वो मरे उसके बाद से इस गांव में काफ़ी ज़्यादा अजीब अजीब घटनाएं होनी शुरू हो गई। लोग बीमार पड़ने लग गए, बहुत लोगों की मौत होने लग गई एक एक करके। तो उसके बाद में फिर गांव वालों को समझ में आ गया था कि कहीं ना कहीं वो जो साधु महाराज थे वो काफ़ी पहुँचे हुए महाराज थे, और ये जो भी कुछ हो रहा है हमारे साथ में ये इसी वजह से हो रहा है क्योंकि हमने उनकी इंसल्ट करी।
तो उस दिन के बाद से कुछ गांव वाले अपना घर छोड़कर चले गए थे, कुछ तो पहले ही मर गए थे। और आज कहा जाता है कि आज भी यहाँ पे कुछ ना कुछ श्राप बाकी है। आज भी यहाँ पे रात को कोई नहीं आता। कुछ लोग उस श्राप की वजह से नहीं आते, कुछ लोग इस वजह से नहीं आते क्योंकि ये पूरा का पूरा फॉरेस्ट एरिया है, तो जानवर भी काफ़ी है, लेपर्ड वगैरह के काफ़ी अटैक्स की रिपोर्टिंग हो रखी है यहाँ पे। एक काम करते हैं, पहले ना देख लेते हैं कैसे क्या दुकानें वगैरह घर वगैरह जो थे पहले, उसके बाद में थोड़ा सा इन्वेस्टिगेशन का पार्ट भी करके देखेंगे अगर कोई रिस्पॉन्स मिल पाता हमें तो। आ, यार ये देख के लग रहा है कि या तो दुकान थी या फिर कोई छोटा घर था। और इधर आके देखोगे ना तो मेरे को अभी तक दूर से जितना भी दिखा है ना, मैक्सिमम घरों में ना ऊपर की छत गायब है। मतलब या तो स्ट्रक्चर ही ऐसा बनाया होगा उस टाइम पे या फिर टूट गई, जो भी हुआ। ज़्यादातर घरों की छत नहीं है यहाँ पे। अभी इधर की तरफ इस रूम में भी ओपन है क्या ये? हाँ, ये वाला रूम भी देख लो ओपन है ऊपर से, छत यहाँ पे भी नहीं है बिल्कुल भी। तो इसके पीछे एग्जैक्ट रीज़न क्या है ये पता नहीं है, खुद की तरफ से आइडिया तो कुछ भी लगा ले, लेकिन एग्जैक्ट रीज़न पता नहीं है ऐसा क्यों है। आगे भी कुछ घर है, एक बार पहले देख लेते हैं, क्योंकि ना हम यहाँ पे दिन में आके गए थे, वो वाली वीडियो अगर आपको देखनी हो तो वो वीडियो आप देख लेना, मेरे दूसरे चैनल पे है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वो वीडियो आप देखोगे तो आपको ना काफ़ी अच्छा आइडिया हो जाएगा कि पूरा एरिया कैसा है, कितना भयानक है। आ, लेकिन नाइट का जो माहौल है ना यार, वो एक डिफरेंट माहौल बन जाता है। नाइट होते होते ना सारी की सारी एनवायरनमेंट एक्टिविटीज़ चेंज हो जाती है। दिन में तो काफ़ी सारे बंदर यहाँ पे इधर उधर भाग रहे थे, अभी काफ़ी ज़्यादा शांत हो चुका है पूरा जंगल। और कहते हैं कि यार ऐसे ही टाइम पे लेपर्ड भी अपना खाना ढूंढने के लिए बाहर निकलता है, तो हो सकता है उधर की तरफ से कुछ आवाज़ आई ना अभी, उधर की तरफ से कुछ तो आवाज़ आई है अभी, थोड़ी गुर्राने टाइप की आवाज़ आई है ना। मारियो इधर लाइट मारियो आगे। भाई दिक्कत पता है क्या है? दिक्कत ये है कि हमारे पास अपनी सेफ्टी का कोई सामान नहीं है। जला ले वाली लाइट पूरी जला ले, लंबी कर दे वाली लाइट, तभी दिखाई देगा दूर का। कर ले भाई बड़ी वाली लाइट ऑन। नहीं हो रही अब दिखाई इधर की तरफ में ना, क्योंकि यहाँ पे यार दिन में जब हमने पूछा था ना बंदों से कि वहाँ पे जा सकते हैं कि नहीं, तो उन्होंने भी कहा था कि यार श्राप वगैरह का तो पता नहीं, लेकिन लेपर्ड अटैक्स काफ़ी सारे वहाँ पे हो रखे हैं। काफ़ी बार ना इधर से बकरियों वगैरह को भी चराने के लिए लोग आते हैं तो उनकी बकरियों को भी उठा के ले जाता है लेपर्ड। इधर की तरफ दिखाई, इधर जंगल की तरफ, इधर से एकदम से आवाज़ आई थी, या तो किसी पहाड़ पे से कोई पत्थर गिरने की आवाज़ थी या फिर दूर से कोई गुर्राया हो, इस टाइप की सी आवाज़ आई थी हल्की सी। अभी हो सकता है कोई बंदर वगैरह भी हो, कुछ नहीं कह सकते। आओ आगे वाले एक बार घर देख लेते हैं।
इस वीडियो में ना एक बार आपको दिखा देता हूँ कि कैसा गांव था ये पूरा। उसके बाद में मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट पार्ट में इन्वेस्टिगेशन करेंगे या फिर इसी पार्ट में थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन तो करके देख ही लेंगे। अलग अलग गैजेट्स के साथ में इन्वेस्टिगेशन करेंगे यहाँ पे। इसमें पता है क्या है, जैसे इधर की तरफ तीन चार घर है ना, उधर की तरफ भी दो तीन घर हो रहा है, और वो वाले तो प्रॉपर झाड़ियों के अंदर है, उसमें तो जाने का भी रास्ता ठीक नहीं है। ये वाला तो रास्ता तो है इधर की तरफ अंदर जाने का। उधर की तरफ यार दिन में हमने देखा था अंदर ना ऐसा लग रहा था जैसे कोई मंदिर सा हो, कुछ पूजा वगैरह का ना काम हो रखा था उधर। और ये देखोगे तो इस पेड़ पे भी पूरा चबूतरा सा बना रखा है, और इधर देखो भगवान की फ़ोटो भी रखी हुई है। ये शिव जी की है, हनुमान भी है, काफ़ी सारे भगवान हैं इसके अंदर। इधर आओ, इधर की तरफ दिखाता हूँ आपको जो हमने दिन में देखा था। दिन में भाई ये वाली जगह देखी थी हमने, ये काफ़ी ज़्यादा ना अजीब सी जगह लगी थी। अभी यहाँ पे एग्जैक्टली होता क्या था ये नहीं समझ में आया मैं दिन में। ये देखो, ये पूरी जगह देखो, यहाँ पे देख के तो ऐसे ही लग रहा है या तो बीच में हवन वगैरह के लिए बनाया होगा, और इधर देखो दीवार पे ओम वगैरह भी लिखी हुई है। साइड में अगर देखोगे तो ये पूरी की पूरी राख है, तो मोस्ट प्रोबेबली हवन वगैरह ही होता होगा पहले यहाँ पे। इधर भी छत नहीं है भाई ऊपर, इस वाले पे तो है, आगे वाले पे इसमें भी छत नहीं है, देख रहा है। अभी हो सकता है कि यार दो पॉसिबिलिटी है इस जगह के haunted होने की। पहली तो ये कि जो वो महाराज थे उन्होंने ही मरने के बाद में इनसे बदला लिया हो। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि उन महाराज ने ना अपनी कोई भी शक्ति यूज़ करके हो सकता है कोई बुरी आत्माएं यहाँ पे छोड़ी हो। दोनों में से दो कोई भी एक रीज़न तो है यहाँ पे, तभी तो सारा का सारा गांव बर्बाद हो गया। आपने कहानी सुनी होगी जैसे कुलधारा गांव था, उसी टाइप से है भाई ये भी पूरा का पूरा गांव खंडर हो गया, पूरा का पूरा गांव बर्बाद हो गया। ये तो कुछ बचे कुचे अवशेष है भाई थोड़े बहुत घरों के, नहीं तो ये भी ख़त्म हो जाता। कुत्ता भौंक रहा है भाई उधर की तरफ से। ये देखो इधर की तरफ से, ये देखिए ये वाले घर की भी छत नहीं है, और मकड़ी का जाला देखो ये भाई साहब सुनसान हो रखा है पूरा। और लेपर्ड का खतरा मैंने बताया आपको काफ़ी ज़्यादा। मैं बीच बीच में ना थोड़ा सा पोज ले रहा हूँ ताकि शांति से ना एक बार सुन सके कुछ ना कुछ बात, अगर दूर से कहीं कोई जानवर की भी आवाज़ आए तो हमें शांति से सुनाई दे सके।
ऐसा ना हो कि हम अपनी बातों में इतने मगन हो जाएं कि हमें आसपास की जंगल की कोई आवाज़ ही ना सुनाई दे, क्योंकि ये एरिया ऐसा नहीं है जहाँ पे तुम बिल्कुल मगन होके पीसफुली काम कर पाओ। इसके अलावा यार आगे की तरफ आ जाओ एक बार। इधर की तरफ तो ये दो तीन जो खंडर थे वो हमने देख ही लिए हैं। इधर आगे की तरफ भी यार दिन में मैंने कुछ और खंडर देखे थे जब गाड़ी से राउंड लगाया था। अभी वो नहीं पता वो खंडर कितनी दूर थे, मेरे ख्याल से तो आसपास ही थे। दिखाइयो भाई इधर। अ, इधर की साइड थे शायद से। और ये देख लो तुम, ये काफ़ी ना रास्ता तो उबड़ खाबड़ है, बट एक प्रॉपर रास्ता बनाया हुआ है जहाँ से गाड़ियाँ वगैरह आ सकती है। यार वो बाकी खंडर तो पता नहीं किस तरफ है। अ, उधर अंदर की तरफ भी है खंडर जंगल में, एक दो घर वहाँ पे भी है और छोटे छोटे मंदिर भी उस साइड में, ज़्यादा कुछ नहीं है यहाँ पे। तो मेरे ख्याल से एरिया आपको अच्छे से समझ में आ गया है। या तो एक छोटा सा पार्ट प्ले कर लेते हैं इन्वेस्टिगेशन का, एक motion sensor से और emf meter से ना एक छोटा सा सेशन तो कर ही लेते हैं। बाकी अगर डिटेल में यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत पड़ेगी तो वो अगले पार्ट में करेंगे, because इसी में करेंगे तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी वीडियो। भाई इन्वेस्टिगेशन के लिए ना सबसे पहला जो स्पॉट हमने डिसाइड करा है वो करा है कुएँ वाला, क्योंकि यहीं पे सारा का सारा कांड हुआ था, तो सबसे ज़्यादा चांसेस यहीं पे है। अगर कुछ होगा तो मोस्ट प्रोबेबली किसी ना किसी गैजेट में आ जाएगा। यार पास आके ना सबसे पहले इंफ्रारेड थर्मोमीटर से ना टेम्परेचर दिखा दे, अभी यहाँ का टेम्परेचर क्या चल रहा है, ताकि अगर टेम्परेचर में ज़्यादा बदलाव आएगा तो वो भी पता चल जाएगा। अभी जो टेम्परेचर चल रहा है चल रहा है तेईस डिग्री के आसपास का, और आगे पीछे कहीं का भी देखोगे तो ऑलमोस्ट वही है, तेईस पॉइंट तीन चार तक ही जाएगा। तो बहुत ज़्यादा अप डाउन नहीं है, because normal जो टेम्परेचर है इस जगह का वो भी यही चल रहा है। तो ऐसी कोई स्पूकी वाली वाइब्स टेम्परेचर के बेसिस पे तो नहीं है। बाकी एक मैं motion sensor ऑन करके रख देता हूँ इधर ही, और इधर की तरफ ही ना emf meter भी रख देते हैं। भाई motion sensor और emf meter दोनों यहीं पे सेटअप कर दिए हैं। अभी मैं इसके काफ़ी करीब हूँ और मेरा मूवमेंट हो रही है ना, उस वजह से motion sensor ने कैप्चर कर रखा है। एक बार थोड़ा सा शांत हो जाते हैं ताकि motion sensor बंद हो जाए, उसके बाद में कुछ सवाल जवाब पूछ के कोशिश करेंगे। और मैं आपको एक बात बता दूं, पिछले पाँच छः मिनट से ना जब से हम ये सेटअप वगैरह कर रहे थे तब से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मुझे और मेरे कैमरामैन को आवाज़ें आ रही है जानवरों की। अब ये बीच बीच में तो मेंढकों की भी आ रही है, पर उसके अलावा ना काफ़ी सारे जानवरों की भी आवाज़ें आ रही है, तो वही थोड़ा सा ना ख़तरा फील हो रहा है। बट ठीक है, motion sensor बंद हो गया है। ए लो, मेरी फिर मूवमेंट से कैप्चर हो गया। मैं थोड़ा सा और पीछे ही हो जाता हूँ यार, ताकि ये मेरी मूवमेंट ना कैप्चर करे।
दस पंद्रह सेकंड वेट करते हैं ताकि motion sensor बंद हो जाए। हो गया। क्या यहाँ पे कोई है जो हमें देख पा रहा है या सुन पा रहा है? अगर यहाँ पे कोई है जो हमें देख पा रहा है तो क्या आप हमारे आसपास आ सकते हो? मैंने सामने कुछ चीज़ें रखी हुई है, अगर आप इनके आसपास आओगे तो हमें पता चल जाएगा कि आप हो यहाँ पे। अगर कोई है जो हमसे बात करना चाहता है तो आप हमारे आसपास आओ। लोग बताते हैं यहाँ पे एक महाराज थे जिन्होंने अपने प्राण त्याग दिए थे क्योंकि उनकी बेइज्जती करी गई थी। अगर आप हो यहाँ पे और हमें सुन पा रहे हो तो हम आपसे कुछ बातें करना चाहते हैं और हम आपके अगेंस्ट बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप हमें सुन पा रहे हो तो क्या आप हमारे आसपास आ सकते हो? आप भाई motion sensor ऑन हुआ है अभी, ये motion sensor मेरे मोशन को कैप्चर किया है या कैमरामैन के मोशन को कैप्चर किया है ये पता नहीं है। एक दो सवाल और पूछते हैं, अगर बार बार ये ऑन होगा तो फिर हो सकता है कि कोई है यहाँ पे जो हमसे बात करना चाह रहा है। क्या कोई है यहाँ पे जिसने अभी अभी हमारे आसपास आके हमें कुछ संकेत दिए हैं? अगर आप हो तो फिर से जो सामने कुछ चीज़ें रखी हुई है इनके आसपास आ सकते हो। सामने दो चीज़ रखी हुई है, इनमें से किसी भी एक चीज़ को अगर आप हाथ लगाओगे या इसके आसपास से भी गुजरोगे तो हमें पता चल जाएगा कि आप हो यहाँ पे। क्या एक बार फिर से आप कर सकते हो जो आपने अभी अभी किया है? अगर यहाँ पे किसी की भी आत्मा मौजूद है, चाहे वो कोई भी हो, और आप हमसे कुछ कहना चाहते हो या हमसे कुछ पूछना चाहते हो, तो वो आप सामने इन दो चीज़ों में कुछ छेड़छाड़ करके हमसे प्रॉपर डिस्कशन कर सकते हो। अगर सच में कोई है यहाँ पे तो हमें अपने होने का एहसास करवाओ एक बार। अगर आप कुछ बोल के या कुछ करके नहीं दिखा सकते तो आपको कुछ नहीं करना, आप बस हमारे आसपास आ जाओ, हमें अपने आप पता चल जाएगा कि आप हो यहाँ पे।
भाई टेम्परेचर साढ़े पच्चीस डिग्री हुआ है, एक डिग्री बढ़ गया है, लेकिन एक डिग्री बढ़ने को हम पैरानॉर्मल से रिलेट नहीं कर सकते, क्योंकि एक दो डिग्री अप डाउन तो टेम्परेचर में होता रहता है। अगर मेजर अप डाउन होगा, दस पंद्रह डिग्री का ही अगर अप डाउन होगा, तभी हम ये क्लेम कर सकते हैं कि स्पिरिट का काम है। फ़िलहाल तो ना तो किसी emf meter के थ्रू बात हुई है, ना ही motion sensor के थ्रू बात हुई है। मेरे ख्याल से लोकेशन चेंज, भाई जैसे ही मैंने बोला लोकेशन चेंज करनी चाहिए, एकदम से फिर से motion sensor ऑन हो गया है। अगर कोई है जो हमें सुन पा रहा है तो इस गोल लाइट के साथ में एक और चीज़ रखी हुई है, इसके आसपास आ सकते हो आप, इसको हाथ लगा के देखो या इसके पास से गुजर जाओ, कुछ भी इसके साथ छेड़छाड़ करो। आपने दो बार लाइट जला के बताया है कि आप हो यहाँ पे, क्या सच में आपने ही कुछ किया है या फिर ये हमारी वजह से हुआ है? देखो यार मेरी वजह से तो ये हुआ नहीं है, क्योंकि देखो मैं तो अभी भी हिल रहा हूँ। अगर ये मेरा मोशन साइड में कैप्चर कर पा रहा होता तो ये मेरा मोशन अभी भी कैप्चर कर लेता, तो मेरी वजह से तो ये जला नहीं है। दो रीज़न हो सकते हैं, या तो कैमरामैन का मोशन इसने उठा लिया है, या फिर कोई सच में स्पिरिट है जिसका मोशन इसने उठाया है। एक तीसरा ऑप्शन भी है, जानवर भी काफ़ी है यहाँ पे, हो सकता है किसी जानवर का मोशन उठाए हो। यूजुअली छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों का तो ये नहीं उठाता है ज़्यादा, ये जो मोशन उठाता है वो बड़ी चीज़ों का ही उठाता है, तो मोस्ट प्रोबेबली किसी कीड़े की वजह से तो ये नहीं हुआ है। ये देखो फिर से उठा लिया इसने मोशन। मेरे ख्याल से यार इस पार्ट को इतना ही रखना ठीक रहेगा, क्योंकि यहाँ पे ना जिस हिसाब से रिस्पॉन्स मिल रहे हैं हमें काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी, और यहाँ पे और भी कुछ जगह है जो अभी तक आपने इस पार्ट में नहीं देखी है, आगे जाके बहुत चीज़ें हैं यहाँ पे, तो वो सब अगर इसी पार्ट में इंक्लूड कर देंगे ना, ये देखो फिर से मोशन चल गया है, तो ये सारी चीज़ें अगर इसी पार्ट में इंक्लूड कर देंगे तो लंबी बन जाएगी वीडियो बहुत ज़्यादा। तो वीडियो को यहीं तक रखना ठीक रहेगा। अगला पार्ट कल डल जाएगा चैनल पे, वो वाला देखना आप।